अगर मैं आपको दुनिया की सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी भी बता दूं या कोई दूसरा भी आपको कुछ भी बता दे सबसे बेस्ट, तब भी आप प्रॉफिट नहीं बना सकते बिना रिस्क मैनेज किए। इतना इंपॉर्टेंट है रिस्क मैनेज, क्योंकि टेक्निकल सबको आ चुका है, ठीक है, की लेवल निकालने वाले निकाल लेंगे, एक महीने में कोई भी सीख सकता है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट रिस्क मैनेजमेंट है। अगर इसको आपने मैनेज नहीं किया तो फिर प्रॉफिट में आप थोड़ा आ भी जाएंगे, लेकिन जब लॉस होगा तो काफ़ी बड़ा लॉस हो सकता है। आपने कितनी बार लोगों को देखा है कि लोग स्टॉक ऐसे भागता है, बीच में बाय कर लेते हैं, ऊपर थोड़ा सा जाता है, प्रॉफिट होता है, फिर निकल जाते हैं। फिर दोबारा कभी वो स्टॉक को इसी तरह से बाय करते हैं, स्टॉक भागा, ख़रीदा, फिर थोड़ा सा ऊपर जाता है, फिर रिवर्स कर जाता है। अब वो बुक नहीं कर पाते हैं और वो फिर गिर जाता है, क्योंकि अब गिर चुका है, वो सेल भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको इनको लॉस इतना हो रहा है ना कि उनकी हिम्मत नहीं पड़ती सेल करने की। अब स्टॉक धीरे धीरे करके काफ़ी समय लगा करके स्टॉक ऊपर आता है, एवरेज प्राइस के जैसे थोड़ा सा ऊपर आएगा अब वो बेच देंगे। समझ रहे हैं? यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो तीन साल का फेस है, इतना वो होल्ड करते हैं और अपने आप को कहते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर। और तीन ही दिन में स्टॉक जब भाग जाता है ना बीस तीस परसेंट, तो वो निकल जाते हैं। इसी चीज़ का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है क्या कि तीन दिन भाग गया, अब हम कह रहे हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। ये तो मतलब अपने आप को कूल बनने का एक तरीका है, क्योंकि लगता क्या है ना कि ट्रेडर माने जुआ लगता है इन लोग को, और काम वही करते हैं। तीन दिन में स्टॉक भाग जाता है तो वो बेच देते हैं। और तीन साल की कहते हैं, तीन साल का होल्ड का ताकत है ये, तीन साल की होल्ड का ताकत नहीं है, गलत समय पे एंट्री करने का ये खामियाजा है जो तीन साल का वेट करना पड़ा। तो यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, अगर आपकी एंट्री यहाँ पे है, स्टॉक नीचे आ रहा है और यहाँ से तीन साल का समय लगा रहा है, तो ये ना सोचिए ये पेशेंस का फल है, ऐसा नहीं है, पेशेंस का फल नहीं है, ये आपकी गलती का नतीजा जो इतना वेट करना पड़ा। आप जो stocks देखते हो, जो हम बताते हैं, उसमें कितना टाइम लगता है। अगर वो स्टॉक को चलना है तो वो दस दिन के अंदर बीस तीस परसेंट चला जाएगा, नहीं तो वो नीचे आ जाता है। इसीलिए तो कहते हैं स्टॉप लॉस लो, इसीलिए तो कहते हैं। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो रिस्क मैनेज नहीं करते, जो यहाँ पे फंस जाते हैं दो तीन साल होल्ड करके, फिर जो गेन निकालते हैं, ठीक है, वो बहुत मतलब प्रॉफिट बन जाता है, ऐसा नहीं है, लेकिन जब वो फंसते हैं ना तो बहुत ख़राब फंसते हैं। जैसे एग्जांपल देख लो आप अदानी इंटरप्राइजेस का, अभी तक फंसे होंगे चार हज़ार पे जो ख़रीदे होंगे ना, अभी तक वो भाव आए नहीं है। येस बैंक का देख लो, चार सौ पे जो ख़रीद के बैठे होंगे, कर रहे होंगे एवरेज, करते रहे वो बीस पच्चीस रुपये। वोडाफोन आइडिया का एग्जांपल ले लो, इसमें भी दो सौ तीन सौ के भाव पे ख़रीदे हुए अभी तक एवरेज कर रहे होंगे, आया नहीं वो भाव। सुजलॉन को देख लो, एच एफ सी एल को देख लो, दो हज़ार का स्टॉक। कितने सारे एग्जाम्पल, अनगिनत एग्जाम्पल हैं। और अभी एक और स्टॉक मैंने देखा, राजेश एक्सपोर्ट, ठीक है, ये गोल्ड का स्टॉक है शायद, कल्याण ज्वेलर्स जैसा, मतलब जो सेक्टर है कल्याण ज्वेलर्स का, वो भी इसी का सेक्टर है। अब देखिए दो सौ इक्यासी पे चल रहा है, इसका मैं टाइम फ्रेम चेंज करके वन वीक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे किसी ने सोचा ब्रेकआउट है, दिख रहा है ना ये ब्रेकआउट नौ सौ तिरानवे, खरीद लिया होगा, बैठे हैं आराम से, नौ सौ से दो सौ बयासी हो गया। अब क्या कर लोगे आप बताओ, स्टॉक जब नीचे ही आ रहा है लगातार, अब उस केस में आपके पास क्या ऑप्शन बचा, आप होल्ड ही कर सकते हो और कुछ तो कर नहीं सकते। तो यही है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स यहाँ से बन जाते हैं, क्योंकि प्राइस को वो क्या करते हैं, रीड करते हैं नहीं, रीड करते हैं तो फिर एसएल नहीं लेते हैं। मैंने तो, मैं तो कह रहा हूँ ना, अगर यहाँ पे किसी को ब्रेकआउट दिख रहा है और ख़रीद भी लिया, अच्छी बात है, लेकिन एसएल तो होना चाहिए एक। एसएल नहीं ले रहे हैं, आठ सौ अड़तालीस का एसएल अच्छा हो सकता था, हालांकि यहाँ पे एंट्री थी ही नहीं, ठीक है, एंट्री अगर थी तो यहाँ पे थी और यहाँ तक टारगेट भी मिल चुका है, तो यहाँ पे तो एसएल लेना चाहिए, नहीं लिया एसएल तो अब देखो लगातार स्टॉक नीचे आ रहा है। अब यहाँ से कब ऊपर जाएगा कोई नहीं जानता। तो वही बात है, अब लोग कहेंगे जैसे यहाँ पे स्टॉक किसी ने ख़रीदा है तो अब वो यही कह रहे होंगे लॉन्ग टर्म है, समय लगता है, समय लगता है। अब उसके बाद जैसे ही स्टॉक ऊपर थोड़ा सा आएगा वो बुक करके निकल जाएंगे। यहाँ पे इतना ही गेन लेना था, यहाँ से यहाँ तक लॉस ले लिया इतना बड़ा, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे छोटा ही गेन लेना था। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस कैसे आप रिस्क मैनेज कर सकते हैं, किस तरीके से रिस्क मैनेज कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो अब ध्यान से सुनिएगा सभी लोग, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इसके बिना आप प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते, पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल नहीं है। अब देखिए जैसे यहाँ पे इस स्टॉक को मुझे मान लेते बाय करना है चौदह सौ सैंतीस पे और मेरा स्टॉप लॉस है तेरह सौ पचहत्तर। तो अगर आप एंट्री और स्टॉप लॉस को घटाओगे तो डिफरेंस कितना आएगा, डिफरेंस आएगा sixty two point six five, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, बासठ रुपये पैंसठ पैसे का डिफरेंस है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। आप कैसे Position sizing कैलकुलेट करने ये मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे मान लेते हैं आपके पास कैपिटल है एक लाख का, इतने रुपए आए आपके पास, ठीक है। आपको क्या करना है, एक ट्रेड में एक परसेंट का रिस्क लेना है, तो एक परसेंट कितना होगा, एक हज़ार रुपये होगा, यानी एक ट्रेड में आपको एक हज़ार रुपये से ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। अब कैसे निकालना है, Position sizing कैसे करनी है, मैं आपको बता रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से। एक हज़ार रुपये divide by entry minus S L, जो कि कितना है, बासठ रुपये, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो बासठ रुपये पैंसठ पैसे, तो बासठ रुपये मान लीजिए, तो यही आपका हो जाएगा बेसिकली पोजीशन कितनी आपको रखनी है, कितनी क्वांटिटी बाय करनी, ये आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। One thousand divide by S L difference, यहाँ से देखेंगे एंट्री प्राइस और स्टॉप लॉस के बीच का जो डिफरेंस है वही यहाँ पे सिक्सटी टू लिखा गया है, ठीक है। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके सामने आएगा सिक्सटीन पॉइंट ट्वेल्व, यानी सोलह क्वांटिटी आपको बाय करनी है।
अब आपको क्या करना है, जैसे स्टॉक आ रहा है चौदह सौ सैंतीस पॉइंट पैंसठ पे, आपको सिक्सटीन क्वान्टिटी बाय कर लेनी है और स्टॉप लॉस ये लगा लेना है, टारगेट ये लगा लेना है। अब इस केस में क्या होगा, मान लेते हैं एंट्री हुई और स्टॉक नीचे आ गया, तो जैसे एस एल हिट होगा ना तो आपका मैक्सिमम लॉस वन थाउजेंड का होगा, उसके ऊपर लॉस नहीं होगा। और अगर यहाँ से स्टॉक यहाँ तक चलता है तो प्रॉफिट आपका कितना होगा, वन रेशियो टू से ज़्यादा का होगा, यानी कि बाईस सौ साठ समथिंग बन जाएंगे। समझ रहे हैं, ऐसे ही प्रॉफिट बनता है कि लॉस आप हज़ार का ले रहे हो, प्रॉफिट आप लॉस हज़ार का लिया, प्रॉफिट बाईस सौ का लिया, तो खुद सोचिए आप प्रॉफिट में जा रहे हो। ठीक है, यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब एक सिनेरियो समझिए, वहाँ से समझ में आएगा। ठीक है, मान लेते हैं टॉस किया जा रहा है, दस बार टॉस किया गया, अब छः बार हेड आया, एक दो तीन चार पाँच छः, और चार बार टेल आया, यानी कि एक सेकेंड में लिख लेता हूँ। अब समझिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट गेम, अगर सौ रुपये आप लगा रहे हो और जीतने के बाद आपको मिलते हैं इसमें दो सौ, अगर आपने टेल बोला टेल आ गया तो दो सौ मिलेंगे, हार गए तो पूरे सौ जाएंगे। समझ रहे हो, डबल नहीं मिल रहा है, एक्स्ट्रा सौ मिल रहे हैं। तो यहाँ पे सीन समझिएगा, यहाँ पे हो क्या रहा है। अब अगर आपने टेल पे पैसे लगाए होते तो आप लॉस में होते हैं। कैसे? आपने टोटल स्पेंड किए वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, आप जीते कितनी बार हो, चार बार जीते हो, तो टोटल आपको एक्स्ट्रा कितना मिलेगा, चार सौ मिलेगा ना। इस पे सौ मिल जाएगा, इस पे सौ मिल जाएगा, इस पे, इस पे चार बार सौ मिल जाएगा एक्स्ट्रा, तो चार सौ मिल गए। जब हारे हो तो कितना हारे हो, छः बार हारे हो तो छः सौ माइनस हो गए, अल्टीमेटली आपने दो सौ लॉस किया। समझ रहे हैं, अगर हेड में लगाया होता तो हेड में दो सौ का प्रॉफिट होता, टेल में लगाया होता दो सौ का लॉस होता। तो यहाँ पे इस प्रकार का सीन है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक अलग सिनेरियो समझाता हूँ, उसमें ध्यान से देखिएगा। अब क्या आप कर रहे हैं, अब जब आप जीतोगे तो आपको सौ के बदले में तीन सौ मिलेगा, यानी एक्स्ट्रा दो सौ मिल रहे हैं, और हारोगे सौ जाएंगे। ठीक है, अब समझना यहाँ पे आपने मान लेते टेल पे पैसा लगाया होता तो हज़ार रुपये आपने लगा दिए, और जब जीत रहे हो, चार बार जीते हो, एक दो तीन चार, जब चार बार जीते हो तो एक्स्ट्रा आपको दो सौ मिल रहे हैं हर एक बार पे। ठीक है, तो दो सौ इंटू फोर यानी आठ सौ रुपये जो है बेसिकली आपको विनिंग पे मिलेंगे, मतलब चार बार आप जीते हो आठ सौ मिलेंगे। और जब हारोगे तो सौ सौ हारोगे, छः बार हारे हो तो छः सौ माइनस जा रहे हैं। अब समझिए इसी इस, इस सिनेरियो में समझिए, यहाँ पे आप दो सौ के प्रॉफिट में आ गए ना, पिछले वाले सिनेरियो में तो लॉस में थे क्योंकि वहाँ पे वन रेशो वन आपका प्रॉफिट था, सौ रुपये रिस्क में थे, सौ रुपये मिल रहा था एक्स्ट्रा। यहाँ पे क्या हो रहा है, सौ रुपये अगर रिस्क में है तो उसके बदले में दो सौ मिल रहे हैं आपको, इसी वजह से आप दो सौ के प्रॉफिट में यहाँ पे आ चुके हो। यही मैं गेम समझाना चाह रहा हूँ। और सोचिए दस में छः बार अगर आप जीत रहे हैं तो, तो बहुत अच्छा प्रॉफिट है, क्योंकि आपका छः बार सही गया है तो बारह सौ मिल रहा है, और चार बार गलत गया है तो चार सौ जा रहा है, तो अल्टीमेटली आठ सौ का प्रॉफिट हो गया। यही मैं कह रहा हूँ, वन रेशो टू जो है वो आपकी विनिंग पॉसिबिलिटी को बढ़ाता है।
और ये आप मिक्स करिए कि आपको जो रिस्क रिवॉर्ड हमेशा वन रेशो टू रखना है और Position sizing, बस ये दोनों चीज़ अगर आपने कर लिया, मार्केट में आप हर मंथ प्रॉफिट ही करोगे। बारह महीने में से हो सकता है कि एक से दो महीने लॉस में जाए जब मार्केट कंडीशन अच्छी नहीं रहेगी, लेकिन बाकी के दस महीने आप ज़रूर प्रॉफिट करोगे। ये अगर आप Risk Management कर रहे हो, Position sizing कर रहे हो, तो आप लॉस में तो नहीं जाने वाले। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो फिर टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी एक स्टॉक है Kirloskarengine, इंजन चौदह सौ सैंतीस पे आप इसको बाय कर सकते हो। टारगेट वगैरह सब आपके सामने लिखा हुआ है। अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाय।